हाय गाइस, एजुकेशन हब में आपका स्वागत है। चलिए तो हम अपना SSESSION-E7 जो हमारा डेली डोज है वो हम स्टार्ट कर रहे हैं। आज 2 फरवरी है, मॉर्निंग डोज आपका दिया जा रहा है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहले है cry for the moon. <clears throat> Cry for the moon का मतलब क्या है? मून के लिए, चाँद को देखकर रोना, चाँद के लिए रोना कि मुझे तो यही चाहिए, यही चाहिए बस। यानी किसी ऐसी चीज़ की आप इच्छा करना, किसी ऐसी चीज़ के लिए विश करना जो आपको असंभव है, जिसे आप नहीं पकड़ सकते, जिसे आप नहीं ला सकते। अब देखिए अगर कोई बच्चा जो है वो क्या है, मून के लिए, चाँद के लिए रो रहा है, तो चाँद को हम कैसे ला सकते हैं? चाँद हम बच्चे को नहीं दिला सकते। तो असंभव चीज़ के लिए रोना यानी to wish for something impossible, impossible चीज़ के लिए जिद करना, ठीक है। तो cry for the moon related है, किससे रिलेटेड है? To wish for something impossible, impossible चीज़ की विश करना। नेक्स्ट है every dog has his days. देखिए हमने ये फिल्म में भी ये बहुत बार ये डायलॉग सुना है कि हर कुत्ते का दिन आता है। तो एवरी डॉग हैज़, ये देखिए देख रहा है ना कि Sunday Monday Tuesday every day जो है वो चले जा रहे हैं कि कभी ना कभी तो उनका दिन आएगा। तो good fortune come sooner और लेटर, कहता है कि अच्छा भाग्य जो है वो ज़रूर मिलता है, चाहे वो जल्दी मिले चाहे वो लेट मिले, यानी कभी ना कभी वो दिन ज़रूर आता है, ऐसा नहीं है कि वो कभी आएगा ही नहीं। तो हमें जो है वो विश्वास रखना चाहिए इस बात के ऊपर कि कभी ना कभी ऐसा टाइम ज़रूर आएगा, लेकिन वो आएगा तभी जब हम मेहनत करेंगे। ऐसा नहीं है कि अपने आप ही भगवान जो है वो सुन लेगा और आपके भाग्य में कुछ ना कुछ अच्छा हो जाएगा। तो उसके लिए आपको कुछ ना कुछ ज़रूर करना पड़ेगा, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा ग्रीन हॉर्न। ग्रीन हॉर्न से मतलब क्या है? नया नया ताज़ा ताज़ा निकलना। जैसे, आ, आ, जैसे आपने देखा होगा कि आ, आप गार्डन को ले लीजिए, नया नया घास निकलता है तो हरा घास होता है। जब वो ताज़ा होता है ना तो वो हरा हरा होता है, उस, उसको अभी कोई एक्सपीरियंस नहीं होता, वो नया नया बच्चा होता है। जैसे देखिए कोई बच्चा जो है ट्वेल्थ करता है, ग्रेजुएट हो जाता है, ग्रेजुएट होने के बाद वो किसी कंपनी में जॉब करने लग जाता है, तो वो उस टाइम क्या है, ग्रीन हॉर्न है, क्योंकि वो एक नया बच्चा है, उसे उस टाइम कुछ भी नहीं पता, वो इनएक्सपीरियंस्ड है, उसके पास अनुभव नहीं है। धीरे धीरे वो क्या है, एक्सपीरियंस को गेन करेगा, प्राप्त करेगा, ठीक है। तो ग्रीन हॉर्न का मतलब क्या है, इनएक्सपीरियंस्ड, जिसको कोई एक्सपीरियंस ना हो। नेक्स्ट है गुड टर्न। गुड टर्न मतलब अच्छी मूव करना, अच्छी तरह मुड़ना, मतलब एक अच्छी मूव करना, मतलब मूवमेंट करना एक अच्छा। एन एक्ट ऑफ काइंडनेस मतलब जो आप काम कर रहे हो वो काइंडनेस हो, मतलब दयालु, दयालुता से भरा हो, मतलब आपके, आप अपने हृदय मतलब हार्ट के अकॉर्डिंग काम कर रहे हो, तो एक अच्छी मूव ले रहे हो, एक सही टर्न ले रहे हो।
ठीक है नेक्स्ट है हैंग टुगेदर। हैंग टुगेदर मतलब एक साथ लटकना, एक साथ लटका देना या लटकना। ये देखिए सभी बच्चों को एक साथ लटका दिया है। सपोर्ट वन अनदर मतलब क्या है इसका, एक साथ एक दूसरे का साथ देना। जैसे कि मान लीजिए कि अगर घर में जो है अगर मान लीजिए आपका कोई फ्रेंड है, आप उसको बहुत ज़्यादा लाइक करते हैं, मतलब आपकी दोस्ती जो है वो बहुत गहरी है, तो हम यूँ सोचते हैं कि भाई नहीं इसने ये काम गलत नहीं किया, मैं मैंने किया ये काम, तो हम क्या कर रहे हैं उसका साथ दे रहे हैं उसका, ताकि उसकी प्रॉब्लम को कम कर सकें। मतलब अगर उसको कोई पनिशमेंट मिलती है तो वो आपको भी मिल जाए, मतलब दोनों में बढ़ जाए। तो क्या है हैंग टुगेदर मतलब क्या है, सपोर्ट वन अनदर, एक दूसरे को सपोर्ट करना। ठीक है, नेक्स्ट है hard and fast. Hard and fast का मतलब क्या है, हार्ड तो हो गया कठोर और फास्ट हो गया तेज। मतलब जो इंसान कठोर भी हो और तेज भी हो, क्या हो जाएगा वो स्ट्रिक्ट, वो स्ट्रिक्ट मिलेगा आपको, बहुत सख्त मिलेगा, कठोर दिल का, और वो तेज भी होगा कि नहीं ये काम करना ही करना है। ये आप देखिएगा जो लोग जो हैं वो सख्त होते हैं, स्ट्रिक्ट आपको दिखेंगे, वो तेज भी होंगे और कठोर भी होंगे, ये कभी नोटिस कीजिएगा। ठीक है, नेक्स्ट देखिए हैंग फायर। हैंग फायर अभी हमने किया था हैंग टुगेदर, अब है हैंग फायर। हैंग फायर क्या कहता है, हैंग तो हो ही गया लटकना, फायर मतलब आग में लटकना, आग में लटकना मतलब रिमेन अनसॉल्व्ड, मतलब बिना सुलझे रह जाना, सॉल्यूशन ना निकलना, अभी भी आप आग में टंगे हुए हो, मतलब कोई सॉल्यूशन नहीं निकाल पा रहे हो। ठीक है, तो रिमेन अनसोल्व्ड, बिना बिना सॉल्व किए, मतलब बिना सुलझे सॉल्यूशन ना निकाल पाना, हैंग फायर। नेक्स्ट है hit the jackpot. Hit the jackpot का मतलब क्या है, मतलब सोचा ही नहीं था और एकदम से अचानक से लॉटरी लग गई। ठीक है, तो हिट द जैकपॉट का मतलब क्या है, खजाने से भिड़ गए आप अचानक से। अनएक्सपेक्टेड सक्सेस मतलब एक ऐसी सक्सेस जो आपने सोची ही ना हो, कल्पना ही ना की हो, आ, सोचा ही नहीं था कि ऐसा हो जाएगा, तो हिट द जैकपॉट का मतलब क्या है, अनएक्सपेक्टेड सक्सेस। नेक्स्ट है hole and corner. Hole and corner का मतलब क्या है, होल मतलब छेद और कॉर्नर मतलब कोने में, कोने में छेद मतलब जो किसी को दिखाई ना दे, मतलब एक राज है वो, सीक्रेट जगह। ठीक ठीक है, तो सीक्रेट जो है वो क्या होगा, होल एंड कॉर्नर। नेक्स्ट है इन ए टाइट कॉर्नर। देखिए अभी तो था होल एंड कॉर्नर, अब है टाइट कॉर्नर। टाइट का मतलब क्या है, तंग कोना, मतलब बहुत कम जगह, तंग कोने में कैसे, तंग कोने का मतलब क्या होता है, डिफ़िकल्ट सिचुएशन। जब कम जगह होगी तो इसका मतलब क्या है कि आप एक डिफ़िकल्ट सिचुएशन में फंसे हुए हैं, निकल नहीं पा रहे हैं, समझ नहीं आ रहा कि कैसे निकले। ठीक है, तो ये हमारे दस जो हैं वो लिए हैं। क्राई फॉर द मून जो है वो क्या होता है कि किसी चीज़ की ऐसी विश करना जो पूरा ना हो सके, something impossible. Every dog has his days मतलब हर कुत्ते का दिन आता है। Good fortune come sooner and और लेटर, जल्दी ही भाग्य मिलेगा, अच्छा भाग्य आएगा, हो सकता है जल्दी आए और हो सकता है थोड़ा टाइम लगाए।
ग्रीन हॉर्न मतलब ताज़ा बंदा, इनएक्सपीरियंस जिसके पास कोई अनुभव ना है। गुड टर्न मतलब अच्छी मूव लेना, एक काइंडनेस वाला कार्य करना, दयालुता से भर के। हैंग टुगेदर एक साथ का लटकना यानी सपोर्ट करना दूसरे को। हार्ड एंड फास्ट मतलब स्ट्रिक्ट होना। Hang fire remain unsolved. Hit the jackpot unexpected success मतलब सोचा नहीं था। होल एंड कॉर्नर मतलब सीक्रेट रखना और टाइट कॉर्नर मतलब डिफ़िकल्ट सिचुएशन।